Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Student, today we will learn about uh, error in perception, जो कि किससे लिया गया आपको मालूम है। आजकल हम क्या देख रहे हैं, Cognitive Process देख रहे हैं psychology में से, उसी के हम टॉपिक देख रहे हैं। इससे पहले मैंने आपको factor influencing perception and its type, principles, ये सब मैंने आपको बता दिए, इसके टाइप्स बता दिए, प्रिंसिपल्स बता दिए, कैरेक्टरिस्टिक्स बता दी, मीनिंग, ये सब हमने आप पूरा कर लिया। और आज हम जो देखने जा रहे हैं वो है कि ये फैक्टर इन्फ्लुएंसेस हमने देख लिए, प्रिंसिपल्स देख लिए, ये सब हम देख चुके हैं। आज हम देखेंगे एरर इन Perception, यानी कि जो Perception है उसमें कैसी गड़बड़ी होती है, मतलब कैसे हम उसको रॉन्ग परसीव करते हैं। इल्यूजन का मतलब ही है जो एरर इन Perception में हम कितने टाइप के एरर, एरर होते हैं और वो कैसे हम उसको गलत परसीव कर लेते हैं, गड़बड़ियाँ कैसे होती हैं, ये देखेंगे। तो जो इल्यूज़न हो, इल्यू-, ये दो तरीके से हो सकता है, इल्यूज़न एंड हेलुसिनेशन। तो जो इल्यूज़न होता है वो रॉन्ग Perception होता है, प्रेजेंस ऑफ रियल स्टिमुलस, मतलब इसमें क्या होता है कि जो स्टिमुलस होता है, जो स्टिमुलाई होगी प्रेजेंट होती है, मतलब इसमें जो ऑब्जेक्ट होता है वो प्रेजेंट होता है, सामने हमें दिखता है, लेकिन हम उसको क्या कर रहे हैं, रॉन्ग परसीव कर रहे हैं। जो चीज़ वो है वो हमें ना दिख के वो उससे हम क्या कर रहे हैं, उसको गलत परसीव कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे रोप है, लेकिन हमें क्या लग रहा है यहाँ पे, ये जैसे ये रोप है और हमें ये स्नेक की फीलिंग दे रही है कि ये स्नेक है। तो इसी तरीके से ये जो सेंसरी स्टिमुलाई है ये हमको क्या कर रहे हैं, रॉन्ग Perception हम इसका दे रहे हैं जो प्रेजेंट स्टिमुलाई है। ओके, तो इसी को बोलते हैं इल्यूजन। यानी कि इल्यूजन में क्या होता है, स्टिमुलस होता है, स्टिमुलाई होती है, ठीक है, <clears throat> लेकिन हम उसको रॉन्ग परसीव करते हैं। <clears throat> Sorry, इसमें हम देखते हैं अब इसके सब हेडिंग। तो जो illusion and cause by the stimulus factors, तो जो ये <clears throat> कुछ हॉरिजेंटल स्टिमुलस होते हैं, ये जो हॉरिजेंटल वर्टिकल या जो मतलब ये जो इल्यूज़न होता है यानी कि जो रॉन्ग Perception होता है, ये कुछ फैक्टर्स की वजह से होता है। जैसे कि ये लाइंस देख रहे हैं आप, हॉरिजेंटल है और जो ये वर्टिकल, ये जो वर्टिकल लाइन है और ये जो हॉरिजेंटल लाइन है, ये दोनों की लाइनें का जो शेप साइज शेप शेप है वो सेम है। तो हम कभी-कभी क्या करते हैं उससे भी कंफ्यूज हो जाते हैं। कहने का मतलब कि लाइन से हम कंफ्यूज हो जाते हैं, या फिर ऐसा है कि कुछ आपके, आप किसी अपने फ्रेंड को स्टेशन में लेने गए, लेकिन आपने वहाँ किसी और को अपना फ्रेंड समझ लिया, बैक साइड से आपने देखा और वो आपका फ्रेंड की तरह लगा और आपने उसको अपना फ्रेंड परसीव कर लिया। यानी कि आपके पास स्टिमुलाई है यहाँ पे, लेकिन आपको वो समझ में नहीं आ रहा कि वो कौन सी है। वर्टिकल और, अ, कभी-कभी हॉरिजॉन्टल में भी कंफ्यूज हो जाता है क्योंकि दोनों का शेप एक सा ही होता है ना। तो ये कहने का मतलब है, और इस तरीके से हम परसीव गलत कर लेते हैं। फिर उसके बाद है सेकंड वन is जो मूलर लेयर जो इल्यूज़न होता है, जियोमेट्रिकल इल्यूज़न होता है ये, इसमें क्या होता है कि कुछ <clears throat> जो डायग्राम होते हैं, यानी कि इसमें क्या होते हैं, ऑब्जर्वेशन ऑफ द डायग्राम, इसमें कुछ डायग्राम होते हैं, उसको हम क्या करते हैं, परसीव करते हैं। यानी कि जो एक नॉर्मल, जो नॉर्मल पर्सन होता है वो उसको हॉरिजॉन्टल लाइन, मतलब ये जो लाइंस हैं इनको वो देख के उसको क्या करेगा, रॉन्ग परसीव कर लेता है। ये जो लाइन है would lead to the even normal person to say that horizontal line A look smaller than line B. अब ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन बनी है, ये सारी हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये ए और बी मैंने ऐसे बोल दिया। अब आप ये देखिए, जैसे ये वाली लाइन है और ये वाली लाइन है, इन दोनों को देखिए आप, तो ये दोनों का जो ये लाइन है ये सेम है, ठीक है। डिस्टेंस इनकी जो, जो मतलब इनकी जो मेजरमेंट है वो सेम है, ये देखिए आप, इससे दिखा भी रखा डॉट से, लेकिन हमको क्या लग रहा है, ये वाली लाइन इससे बड़ी लग रही है, वो हमारा इल्यूज़न है, हम उसको रॉन्ग परसीव कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि उसमें ये हम इसके एरो की वजह से कर रहे हैं, जस्ट एक ये एरो जो है वो अंदर की ओर को, इसको बाहर की ओर को है, तो इसी से हमको ये पूरा शेप इसका मतलब चेंज लग रहा है, जबकि एक्चुअल में ये दोनों क्या है, बिल्कुल सेम लेंथ की हैं। ओके, देन हेरिंग इल्यूज़न और फैंस इल्यूज़न में क्या होता है कि इसमें जो, जो फिगर होता है, हॉरिजॉन्टल लाइंस जो होती हैं एक दूसरे के पैरेलल होती हैं। वन और टू के बीच में क्या होता है, डिस्टेंस भी होता है फिगर में, सेम होती है, लेकिन वो हमें क्या लगता है कि सभी जो होती है एक दूसरे के अनपैरेलल लगते हैं हमको, सब एक दूसरे के क्या लगते हैं, अनपैरेलल हैं, यानी कि एक दूसरे के पैरेलल नहीं है, हमको ऐसा लगता है, मतलब एक दूसरे के समानांतर में नहीं है ऐसा लगता है हमको, ठीक है। जबकि उनके दोनों के सबके बीच में डिस्टेंस भी सेम है और एक दूसरे के पैरेलल है, फिर भी हमको ऐसा लगता है कि वो एक दूसरे के समान नहीं है, ठीक है। तो ये इससे हो जाता है कि कन्फ्यूज़न हो रहा है हमको लाइनिंग की वजह से। उसके बाद है उनकी बनावट के वजह से। फिर है जोलनर इल्यूज़न। जोलनर इल्यूज़न में क्या होता है कि ये सभी लाइन जो होती है पैरेलल वे में ड्रॉ की जाती है। देखिए ये पैरेलली ड्रॉ की गई है, है ना, ये एक दूसरे के पैरेलल है, लेकिन हमको ये जो होती है पैरेलल नहीं परसीव कर पाते हम इसको, इनको हम पैरेलल नहीं परसीव कर रहे हैं। क्यों नहीं पर, कर पा रहे हैं? ड्यू टू ये जो इसमें जो छोटी वाली जो लाइनें हैं इससे इसको जो कट किया गया है ना अक्रॉस दी स्मॉल लाइंस, तो हमको उससे क्या लग रहा है, ये जो स्मॉल लाइन से कट हो रही है इनके साइड में, एक इसको इस साइड में डायरेक्शन में और दो सबके दोनों के डायरेक्शन अलग अलग है। तो ये जो लाइनें लाइन जो आपको ये लॉन्ग ये वाली लाइनें दिख रही हैं, ये सब कैसी हैं, एक, एक लाइन में है, पैरेलल वे में है। ये देखिए पैरेलल है, एक दूसरे के बिल्कुल पैरेलल है, लेकिन हमको ये पैरेलल ऑब्जर्व हम, हम जब इसको परसीव कर रहे हैं तो हमको ये इसके पैरेलल नहीं लग पा रही है। क्यों नहीं लग पा रही है? क्योंकि जो इसके जो ये वाले जो छोटे वाले जो ये हैं यहाँ पे इससे इसे कट किया गया है ना, तो ये, ये दोनों ये भी इससे कट है, तो दोनों इन दोनों के अपोजिट डायरेक्शन में। देखिए आप, एक तो इधर, इधर से कट है और एक ऊपर से कट है, एक साइड से कट है, एक इससे कट है, मतलब ये जो है ये एंगल करके इनके दो, इनके एंगल दोनों साइड से अलग है। तो कहने का मतलब है इसलिए हम इसको पैरेलल परसीव नहीं कर पा रहे कि एक दूसरे के समानांतर है, हमको ऐसा फील नहीं हो रहा, हमें ये परसीव नहीं हो पा रही कि एक दूसरे, जबकि वो एक दूसरे के पैरेलल है। तो एक छोटी सी चीज़ से भी उसमें बिल्कुल हमको चेंज लग रहा है, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद है जो जोलनर इल्यूज़न, ये सॉरी हाँ ये है जोलनर इल्यूज़न। इसमें क्या था, all these line are drawn in parallel, ये मैंने आपको बता दिया, जबकि सब एक पैरेलल है, but they are not perceive parallel, लेकिन हम उसको एक पैरेलल परसीव नहीं कर पा रहे ड्यू टू ये जो स्मॉल लाइन से उसे जो कट किया गया है वो भी अपोजिट डायरेक्शन में दोनों को, तो हमें इससे वो परसीव नहीं हो पा रही है कि वो कैसी हैं, पैरेलल है। अब हम देखते हैं height width illusion. Next one is height width illusion. अब इसमें ये देखिए, हमेशा ये बोला जाता है कि if illusion exist in which tall tall people are seen is being thinner than than their shorter counterpart. का मतलब क्या कहने का समझाया जा रहा है यहाँ पे कि जो इल्यूज़न है वो कैसे होता है। देखिए अगर यहाँ पे देख रहे हैं आप कि जो लॉन्ग, जो इसमें बोला गया जो टॉल पीपल है, ठीक है, जो टॉल पीपल है, ये जो टॉल पीपल है वो कैसे लगते हैं, थिन लगते हैं in comparison to short people. यानी कि जिनकी शॉर्ट हाइट होती है भले ही उनकी जो विड्थ होती है वो बराबर होगी, लेकिन अगर ये लेंदी है, थोड़ा इसकी हाइट ज़्यादा है, लंबाई ज़्यादा है, तो ये कैसे लगेंगे टॉल पीपल, थिन पतले लगेंगे in comparison to short people. तो ये है, इस इससे हमको ये जो रहा हम ऐसा परसीव कर रहे हैं, ठीक है। डिस्पाइट जबकि इनकी जो आइडेंटिकल जो विड्थ है, यानी कि जो इनका जो विड्थ है, ये देखिए यहाँ पर हम इससे समझ लेते हैं, ये देखिए इनकी जो विड्थ है, चौड़ाई है जो वो सेम है, लेकिन यहाँ पर इनको इस लाइन से इस तरीके से कट किया गया है कि ये हमें अलग तरीके से परसीव हो रही है। ये लॉन्गिट्यूडनल है तो हमें ऐसा लग रहा है जैसे कि ये पतली है, ये पतला है और ये थोड़ा इससे वो है, ये थिन है, ऐसा हमें लग रहा है। लेकिन यहाँ और इसमें जो लाइनें हैं वो क्रॉस करके कटी है, तो हमें ऐसा लग रहा है ये ये जो है इसके कंपैरिजन में ये वाला थिन है। तो कहने का मतलब है ये इससे भी इसकी जो जो ये लाइनिंग होती है इसके वजह से भी हम, और जो इसकी चौड़ाई तो बराबर है, लेकिन अगर एक ज़्यादा लंबा है तो वो हमको ज़्यादा थिन लगेगा इन कंपेरिजन टू टॉल, जबकि उनकी जो चौड़ाई है वो बराबर है, ऐसा कहने का मतलब है यहाँ पे, ठीक है। हम उसको इसलिए परसीव गलत कर पा रहे हैं। फिर है पॉन्जो इल्यूज़न। जो जो ये पॉन्जो इल्यूज़न होता है ये भी जो है एक क्या है, जियोमेट्रिकल इल्यूज़न है। इसमें क्या होता है, जो सर्कल वन और टू है रियल, ये दोनों सर्कल जो है बराबर सेम है, लेकिन जो एक जो सर्कल है वो कैसा लग रहा है, look like bigger than one, ये जो है बड़ा लग रहा है जबकि इसके ये जो है छोटा लग रहा है, क्योंकि जो यहाँ की जो डिस्टेंस है उससे ज़रा दूर हो गया, तो ये जो नज़दीक वाला है, ये पास वाला जो है वो ज़्यादा बड़ा लगेगा इन कंपेरिजन टू थोड़ा सा दूर वाला। तो कहने का मतलब है ये जो इसको बोलते हैं पॉन्जो इल्यूज़न, जो कि उसके हमें उससे लग रहा है सर्कल का जो शेप है वो हमें दोनों में चेंजेस लग रहा है, ठीक है, डिस्टेंस के वजह से लग रहा है, है तो वो बिल्कुल सेम। उसके बाद है ये वाला जो जेस्ट्रो इल्यूजन है वो कैसे है कि इसमें क्या होता है कि जो क्रेसेंट जो होती है, जब टू क्रेसेंट जो होती है one and two are the are the same size, ये आप देख पा रहे हैं ये दोनों सेम साइज़ की हैं, लेकिन हमको कैसे लग रही है, एक बड़ी लग रही है और एक छोटी लग रही है। कैसे? क्योंकि उनके जो रखने का तरीका है, ठीक है, अपीयर हम उनको कर पा रहे हैं जबकि दोनों सेम साइज़ के, लेकिन हमें लग रहा है एक बड़ी है और एक छोटी है क्योंकि उनको इस तरीके से रखा गया। तो कभी-कभी जो जिस तरीके से उनको प्लेस किया जाता है उसके वजह से भी हमें क्या होता है, वो रॉन्ग परसीव हो जाते हैं जबकि वो सेम साइज़ के होते हैं। तो इसको बोलते हैं जेस्ट्रो Perception, ठीक है। उसके बाद हो गया इल्यूजन ऑफ मूवमेंट। अब इल्यूजन ऑफ मूवमेंट में क्या होता है, जब हम कुछ पिक्चर्स को परसीव करते हैं कि मूविंग वे में है, ठीक है, वो अब हमें लगता है कि वो दौड़ रही है, जबकि वो एक साथ एक ही जगह पे मूव नहीं कर रही है। एक्चुअली वो जो है एक जगह पे क्या है, स्टेबल है। लेकिन हम जब ऐसी वाली जो पिक्चर्स होती है, जो मूविंग पिक्चर्स होती है, एक्चुअली हमको वो लगता है कि वो रन कर रही है, वो मूव कर रही है अपनी जगह से, जबकि वो मूव नहीं कर रही होती, वो एक जगह पे स्टेबल। और इससे भी अच्छा एग्जाम्पल आप ये ले सकते हैं कि जब अगर हम बस में बैठे हैं या हम और, मतलब अपनी गाड़ी में बैठे होते हैं और जब हम चल रहे होते हैं तो हमें अपने साथ साथ जो पेड़ होते हैं वो हमें चलते हुए नज़र आते हैं, जबकि वो एक ही जगह पे स्टेबल रहते हैं, लेकिन हम उस मूव कर रहे हैं तो हमको वो भी चलता हुआ दिखता है, ठीक है। और आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर हम ट्रेन में बैठे हैं, ठीक है, तो बगल वाली ट्रेन जो होती है वो नहीं भी चल रही होती है और हमारी ट्रेन भी चलेगी तो हमें लगता है वो बगल वाली ट्रेन चल रही है, या बगल वाली मूव करती तो हमें लगता है हमारी चल रही है। तो इस तरीके का ये मूविंग का जो मूवमेंट का जो इल्यूज़न होता है, ठीक है। तो ये हो गया, इस ये वाला जो है ये इसलिए एरर Perception देता है। हम कुछ इसके आ, इसके प्लेसमेंट से बोल सकते हैं हम और इसके मूवमेंट से बोल सकते हैं, ठीक है। जो ऑब्जेक्ट है उसके सिचुएशन से, उसकी कंडीशन से हम गलत परसीव करते हैं, ठीक है। फिर है मून इल्यूजन। तो जो ये मून इल्यूजन है इसका, इसमें क्या होता है कि जो moon looks quite larger near the horizon than when it when it is it is overhead at its जो जोनाइथ, ठीक है। ये मतलब कहने का है कि जो ये है, जो ये मून है, ठीक है, ये जो मून है ये हॉरिजॉन में क्या होगा, जो हॉराइजॉन जो ये जो जब जहाँ पे दो प्लेसेस मिलते हैं, ठीक है, जब यहाँ पे जो दो प्लेसेस मिल रहे हैं, ये जहाँ पे कि स्काई है और जो उसकी जो ये है पहाड़ पर्वत जो ज़मीन है, ठीक है, तो ये दोनों जब यहाँ पर ये मिल पा रहे हैं, जहाँ पे जहाँ पे दो साथ में मिलते हैं ना, जैसे कि आप बोल सकते हैं कि आ, ये ये जो होराइजन बोलते हैं इसको, होराइजन, जिसमें कि जो दो ये होते हैं, स्काई बोल सकते हैं आप, स्काई हो गया और जो सरफेस होता है वो आपस में जब मीट करता है, हमें दूर से ऐसा महसूस, ये मीट तो नहीं कर रहे हैं लेकिन हमको ऐसा लगता है दूर से देखने से ये एक दूसरे से मिल रहे हैं, ठीक है। तो ये मिल रहा है, ये स्काई हो गया और ये जो सरफेस है, तो ये ये दोनों क्या हो रहे हैं, आपस में एक दूसरे से मिल रहे हैं। तो यहाँ पर जब हम दूर से देखते हैं, जो चाँद जो है, ये जो है, ये ये जो मून है ना, चाँद जिसे बोलते हैं, ये ऐसा लग रहा है बड़ा शेप लग रहा है इसका, ठीक है। जबकि अगर हम अपने अपने ऊपर देखते हैं, अपनी एक जगह पे अपने आ, हम अब स्काई के ऊपर देखते हैं, तो जो हमारे हेड के ऊपर जो मून है वो काफ़ी हमें छोटा लगता है इन कंपैरिजन टू ये वाले मून के, जो होराइजन में है ये ज़्यादा बड़ा लगेगा इन कंपैरिजन टू स्काई में। तो ये हम इसको ऐसे समझ सकते हैं। तो ये एक इल्यूज़न है, इसको बोलते हैं मून इल्यूज़न, ओके। तो ये हो गया। अब हमारे यहाँ पे जो इल्यूज़न है वो ख़त्म हो गया, जो कि हमने, जो कि जो हमने बिल्कुल ऑब्जेक्ट के संग, यानी कि जो प्रेजेंट स्टिमुलाई के संग रॉन्ग परसीव किया था, तो वो है इल्यूज़न, ओके। Then hallucination. अब हेलुसिनेशन में क्या होता है कि ये फॉल्ट, जो ये फॉल्स सेंसरी Perception होता है, not associated with, not associated with real external stimuli. मतलब कि यहाँ पर कोई भी एक्सटर्नल स्टिमुलाई नहीं है, कुछ भी उसको प्रेजेंट नहीं है एनवायरनमेंट में, ठीक है, कोई स्टिमुलाई नहीं है एक्सटर्नली, लेकिन उसको फॉल्स सेंसरी Perception हो रहा कि कोई तो है। जैसे कि ये आप पिक में देख पा रहे हैं कि ये जो पर्सन है ये है यहाँ पे, लेकिन इसको लग रहा है कोई है मेरे आसपास, कोई है, इसको ऐसा फील हो रहा है, जबकि यहाँ पे कोई नहीं है। तो ये हो गया हेलुसिनेशन, इसको बोलते हैं। तो ये भी एक Perception है, सॉरी ये जो है एरर है, हमारे Perception का एरर है। जैसे कि ये एरर कैसे हो गया, क्योंकि हम रॉन्ग परसीव कर रहे हैं उसको, ठीक है, जबकि यहाँ पे कुछ भी नहीं है। जो फॉल्स सेंसरी Perception, जो हमारे सेंस ऑर्गन है वो रॉन्ग फॉल्स परसीव कर रहे हैं, क्योंकि हमारा ब्रेन काम सही से नहीं कर पा रहा है ना। तो जो ब्रेन फंक्शन सही से काम नहीं कर पाएगा, उसको ज़्यादा सही से मैसेज नहीं मिल पा रहा है, तो वो मैसेज को अच्छे से कन्वे नहीं कर पा रहा है। तो हमारा जो यहाँ पे जो फॉल्स Perception, हमारा जो सेंस ऑर्गन होते हैं वो फॉल्स परसीव कर रहे हैं, कुछ भी है नहीं फिर भी हमको ऐसे लगता है। एक्सटर्नल जो स्टिमुलाई है वो प्रेजेंट नहीं होती है। It may be visual भी हो सकता है, ऑडिटरी हो सकता है, ऑल्फैक्टरी, टैक्टाइल, गैस्टेटरी, ये हर तरीके के हो सकते हैं। जितने भी हमारे सेंस ऑर्गन है उससे रिलेटेड ये वाले हेलुसिनेशन हो सकते हैं। आप इसको इस तरीके से याद कर सकते हैं कि जो हमारे फाइव सेंस ऑर्गन होते हैं उसी से रिलेटेड इनके नेम ले लीजिए। तो ये हो गया विजुअल हेलुसिनेशन और auditory hallucination, olfactory hallucination, tactile hallucination, gustatory hallucination, जिसमें टेस्ट का हमें लगता है सेंस। तो ये सभी जो होते हैं ये अल्टर्ड हो जाते हैं, मतलब कि ये, मतलब ये अपना काम प्रॉपर नहीं कर रहे हैं, ठीक है। बट यूजुअली जो but usually visual and auditory are more common experience. लेकिन ज़्यादातर ये जितने भी जो टेस्ट से रिलेटेड है, टच से रिलेटेड है, और जो सूंघना जिसे बोलते हैं ना हम स्मेल करते हैं ऑल्फैक्टरी में, ऑडिटरी में हम सुनते हैं, विजुअल में हम देखते हैं, ठीक है, टेक्टाइल में हमको टचिंग का फीलिंग होता है कि किसी ने छुआ है, गैस्टेटरी में हमको टेस्ट का सेंस होता है। तो ये सारे तो उतने कॉमन नहीं है, लेकिन विजुअल और ऑडिटरी, जो विजुअल है और ऑडिटरी है, ये बहुत कॉमन है जो Perception, रॉन्ग Perception. विजुअल के अभी आपने सब सारे से देख लिए थे कुछ जो मैंने अभी आगे स्लाइड में दिखाए थे, और ऑडिटरी में यही वाला में आ जाता है हेलुसिनेशन में, जिसको कि उसको कुछ आवाज़ें सुनाई हुई दिखेंगी, कुछ आवाज़ें उसको लगेगा कि कुछ मुझे आवाज़ लगा रहा है, ठीक है, और उसको लग, लेकिन वो ही बात करता है। और जब आप उसे देखते हो तो आपने कभी देखा होगा जो थोड़े इस टाइप के पर्सन होते हैं जिनको कि ये वाली प्रॉब्लम होती है, तो वो क्या करते हैं, अकेले अकेले बातें करते हैं और उसका आंसर भी देते हैं, और उनके आसपास कोई भी नहीं होता है, लेकिन वो ऐसे बात करते हैं जैसे उनके सामने कोई है। तो यही है हेलुसिनेशन, ठीक है। और उनको लगता है कि वो जैसे कोई उनसे फ़ोन पे बात कर रहा है, जबकि कोई भी नहीं है सामने, उनको लगता है सामने शाहरुख खान खड़ा है, उसको लग, जो भी जिसको भी वो परसीव कर रहे हैं, करना चाहते हैं, उसको वो लगता है सामने है, जबकि वहाँ पे कोई भी नहीं होता है, ठीक है। तो ये, ये होता है हेलुसिनेशन। तो thank you guys for watching this video, do like, share, comment and subscribe. और जो नए व्यूवर्स हैं वो तो सब्सक्राइब कर लें, जो पुराने हैं वो तो लाइक तो कर लें जाने से पहले, और कमेंट भी कर लें। और अब हम इससे आगे का जो भी टॉपिक जो रह गया है वो अब हम देख लेंगे, फिर हमारा ये Perception फिनिश हो जाएगा। तो आप इसके नोट्स बना लीजिए अपनी नोट्स बुक्स में और उसको अच्छे से अंडरस्टैंड कर लीजिए, समझ लीजिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड।